Good morning student, आज हमारे date है 14, दे है हमारा Friday, आज हम enrichment activity करेंगे, इस activity में हम आज करेंगे gender, हमें इस तरीके से ये बनाना है, Firstly हम A4 sheet लेंगे, कोई भी, इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इस तरीके से हमें तीन circle काटने हैं, बड़े, और 10 हमें छोटे circle काटने हैं, इस तरीके से, हमने जो तीन circle बड़े काटे थे, इसको इस तरीके से चिपकाना है, और इसमें gender लिखके masculine और feminine gender लिखना है, फिर इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर paste करना है, और उपर हमें gender लिख देना है, next हमें हमने जो छोटे circle 10 काटे हुए हैं, उसमें हमें, उनमें हमें इस तरीके से लिखके father, mother, इस तरीके से uncle, aunt, king, queen, इस तरीके से लिखना है, और हमें इनको paste करना है, इस तरीके से हमें इनको paste कर देना है, इसी तरीके से हमने ये tan काटे थे, इनमें सभी में ये boy जैसे boy अंदर हो जाएगा girl, इस तरीके से हमें सभी में लिख देना है, फोर इनको हम paste कर देते हैं, यहाँ पर हमने ये सब paste कर दिये हैं यहाँ पर, next में हमें क्या करना है, जो एक में जेंडर लिखा था और इन दो में फैमिलेन एंड मस्कुलेन जेंडर लिखना है और इनको यहां पर इस तरीके से पेस्ट कर देना है यहां पर हमारा यहां पर हमारा यह पर हमारा यह पेस्ट हो जाता है इस तरीके से हमारे जेंडर शीट बन जाती है देखो जेंडर इसके अंदर है जेंडर मस्कुलन जेंडर फैमिलन जेंडर नेक्स्ट है जे फादर फादर ये मस्कुलन जेंडर है और ये मदर फैमिलन जेंडर है इस तरीके से हमें ये सभी में अंकल, आंड, किंग, क्वीन, ब्रदर, सिस्टर, बोई, गर्ण, सन, टोटर, नेफ्यू, नैसी, पिकोग, पिहैन, लोयन, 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 टाइगर, टाइगर्स इस तरीके से हमने ये सब इसके लिख दिया है, और उनको पेस्ट कर दिया है, यह हमारा मैस्कुलेन जेंडर, फैमिने जेंडर, यह का हमारा बन गया, आपको कोई भी डाउट्स हो, तो आप मुझसे पूस सकते हैं, थेंक्यू